प्रभातकवर.com विश्वास्वही रवतार नहीं देश में हर दिन कुरोना संक्रमन का खत्रा बढ़ता जा रहा है। हर दिन मामलों की संख्या बढ़ रही है। पिछले 24 घंटों में भारत में एक लाख तीन हजार पांसों नहीं कुरोना के मामले सामने आए हैं। तो वहीं 478 मौत भी हो गई है। यह संख्या बढ़ी इसलिए है क्योंकि नए साल में यानी 2021 में कोरोना के देश में रोजाना के मामलों में यह सबसे जादा है। इन आख्डों के सामने आने के बाद भारत अमेरिका के बाद दूसरा देश बन गया है जहां कोरोना संकर्मन के आख्डे एक लाख को पार कर गया है। पिछले 24 घंटे की बात करें तो पिछले 24 घंटे में सबसे जादा आकड़ा जिस राज्चिका है उसमें महरास्ट सबसे आगे है। नए मामलों में 80.96 फीजदी मामले महरास्ट 36 घर करनाटक दिल्ली तमिलनाडू उत्तरप्रदेश मध्यप्रदेश और गुजरात से आए हैं। देश में इस बिमारी का इलाज करा रहे हैं मरीजों में से 76.41 फीजदी महरास्ट करनाटक 36 घर केरल और पंचाब में है। महरास्ट में 58.19 फीजदी मरीज उप्चार अधीन है। कोरोना संक्रमन से अब तक जानगवाने वालों की संख्या 1,64,623 हो गई है। इन आकड़ों में सबसे बड़ा हिस्सा महरास्ट रुका है जहां 55,656 लोगों की मौत हो चुकी है। इसके बार तमिलाडू है जहां 12,610 लोगों ने अपनी जान गवाई है। वहीं दिल्ली में 11,060, पशिमंगाल में 10,340, यूपी में 8,850, आंत्रप्रदेश में 7,234 और पंजाब में 7,032 लोगों की मौत हुई है। आकड़ों पर गौर करें तो पाएंगे कि ये 19 सितंबर 2020 के बाद कोरोना संक्रमन के बाद सबसे बड़े आकड़े हैं। 19 सितंबर को COVID-19 के 93,337 मामले आए थे। रविवार को आए आकड़ों के मुताबिक कोरोना महामारी से 513 और लोगों के जान गवाने से मृतकों की कुल संख्या बढ़कर 1,64,623 हो गई है। संक्रमन के मामलों में लगतार 25 दिन तीजी दर्श की गई है। कोरोना संक्रमन के मामले एक तरफ लगतार बढ़ रहे हैं तो इस बीच राहत देने वाली खबर ये भी है जहां 14 राजियों और केंद्र शासित प्रदेशों में पिछले 24 घंटे में COVID-19 से कोई मौत नहीं हुई है। इन राजियों में ओडिशा, असम, पुडुचेरी, लदाख, दादरा और नगर हवेली, नागा लेंड, मेघालय, मनिपूर, त्रिपुरा, सिक्किम, लक्ष द्वीप, मिजोरम, अंधमार और निकोबार और अरुनाच प्रदेश शामिल है। महरास्ट चत्यसगर, पंजाब, करनाटक, दिल्ली, तमिलनाडू, मध्य प्रदेश, गुजराद, हर्याना, राजिस्थान, उत्तर प्रदेश और केरल समेत 12 राज्यों में संक्रमन के रोज आने वाले मामले बढ़ रहे हैं।